नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों, यदि आप CCC के स्टूडेंट हैं, आपका एग्जाम है, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट एंड हेल्पफुल है। तो आपको ये वीडियो लास्ट तक यानी एंड तक ज़रूर देखनी है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बहुत सारी जानकारी आपको देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है CCC का एग्ज़ाम चल रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे कुछ क्वेश्चन भेजे हैं और बताए भी हैं कि सर इस प्रकार के कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं इस बार CCC exam में। तो मैंने सोचा उन क्वेश्चन की एक वीडियो बना दूं जिससे जिन स्टूडेंट का एग्ज़ाम नेक्स्ट डे है उनके लिए कुछ हेल्प मिल सके। तो मैंने वही क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए जो पूछे गए हैं। तो ये वीडियो लास्ट तक देखनी है, क्योंकि लास्ट में भी ऐसे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे जो आपके एग्जाम में पूरी तरह से हेल्पफुल होने वाले हैं। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, लास्ट तक वीडियो को जो है ना लास्ट तक यानी एंड तक देखते ही नहीं है और बीच में स्किप करके चले जाते हैं, तो उनको एग्जाम में हेल्प नहीं मिल पाती है थोड़ी बहुत। तो वो कहते हैं कि सर क्वेश्चन ये आया था आपने बताया नहीं। मैं तो बताता हूँ, पर आप लास्ट तक वीडियो देखिए तभी तो सही। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और उसके साइड में बेल आइकन होगा उसे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा जब मैं CCC से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन पब्लिश करूं, आप लोगों को बताऊं, तो वो आप तक पहुंच सके। क्योंकि इस चैनल पे मैं आपको CCC admit card, CCC result, CCC certificate और बहुत सारी जानकारी CCC से रिलेटेड आप लोगों तक पहुँचाता हूँ। तो ये प्रोसेस ज़रूर करिएगा। चलिए आज जो पहला क्वेश्चन है वो इनमें से सर्च इंजन कौन सा है। नंबर 1 है क्रोम, बी नंबर है मोजिला फायरफॉक्स, सी नंबर है यूसी मिनी, डी नंबर है याहू। तो इसमें आपको कंफ्यूज जरा सा भी नहीं होना, इसमें क्वेश्चन का मतलब समझिएगा, उसके बाद आंसर दीजिएगा। तो जो सर्च इंजन होता है उसकी बात हो रही है, ना कि ब्राउजर की। तो जो सर्च इंजन होता है आपको पता होगा, शायद गूगल भी होता है, लेकिन आप सोच रहे होंगे गूगल तो इसमें है ही नहीं ऑप्शन, तो क्या सेलेक्ट करें। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो डी नंबर होगा, याहू। याहू एक प्रकार का सर्च इंजन ही है और गूगल भी सर्च इंजन है। ओके, और लेकिन जो क्रोम है, मोजिला फायरफॉक्स है, यूसी मिनी है, ये जो आप लोगों को तीनों दिख रहे हैं ये ब्राउजर होते हैं जो कि आप बाहर से डाउनलोड करते हैं। लेकिन जो सर्च इंजन वो याहू और गूगल भी होता है, लेकिन गूगल इसमें ऑप्शन नहीं है। अगर गूगल आए तो आप उसे भी सिलेक्ट करिएगा सर्च इंजन में, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारे सीरीज में वो है नंबर 1, यानी कि बाइट में कितने बीट होते हैं। एक बाइट में कितने बीट होते हैं। कई बार मैंने क्वेश्चन आप लोगों को ये बताया है। I hope आप अगर वो वीडियो देखे होंगे जो मैंने पिछली बार टेस्ट में जब मैं टेस्ट कर रहा था, यानी कि टेस्ट की क्लासेस चल रही थी, तो आप अगर वो क्लास देखे होंगे तो आपको पता होगा।
तो वही क्वेश्चन रिपीट हुआ है। एक बाइट में कितने बिट होते हैं? 7 bit, 4 bit, 10 bit, 8 bit, 8 bit यानी कि 8 बिट। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा मैं आपको फाइनली बता देता हूँ, वो हो जाएगा डी नंबर सही, 8 बिट। एक यानी कि एक बाइट में 8 बिट होती हैं। ध्यान देना है, क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है। Bit, byte, nibble, KB, MG और GB, TB, इसमें से 100% आपके एग्जाम में 2-3 क्वेश्चन तो आने ही आने हैं, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं आप लोगों को। और हाँ, चाहे अभी वीडियो आप देख रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपको 100% आपको हेल्प मिलेगी, मैं ये कह सकता हूँ। क्योंकि जो स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया था अभी, उन स्टूडेंट ने बोला है कि सर जो आपने बताया उसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन हमारे एग्ज़ाम में मैच किए थे। तो मुझे और भी खुशी हुई कि हाँ, जो मैंने बताया आप लोगों को वो उसमें कुछ क्वेश्चन पूछे गए एग्ज़ाम में। तो मैंने सोचा ये भी जो क्वेश्चन मिले मैं इनकी भी वीडियो बना दूं जिससे आप लोगों को हेल्प मिल सके। हाँ, और हाँ, अगर CCC से रिलेटेड आपकी कोई क्वेश्चन है, कुछ भी पूछना चाहते हैं तो बेशक कमेंट सेक्शन में पूछिए, कमेंट सेक्शन आपके लिए ही बनाएं। और डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर है जिससे ज्वाइन होकर आप पूरी तरह से इन्फॉर्मेशन मुझसे ले सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन, निम्न में यानी कि निम्न में लिब्रे ऑफिस का संबंध किससे है? Number 1 Excel, number B PowerPoint, number C Impress, D number Adobe PageMaker. तो जो लिब्रे ऑफिस है मैंने आपको बताया है कि नया सिलेबस लिब्रे ऑफिस ही ऐड हुआ है पिछले 2-3 महीनों से। इसके बिहाफ पे यानी कि इससे रिलेटेड मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि 50% क्वेश्चन लिब्रे ऑफिस से ही आते हैं। तो इसके लिए मैंने स्पेशल वीडियो बनाई है आप लोगों के लिए। अगर अभी तक उसको आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि उसमें आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे जो मैंने उसमें बताया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो सी नंबर होगा, इम्प्रेस। इम्प्रेस होता है लिब्रे ऑफिस से संबंधित, यानी कि लिब्रे ऑफिस के जैसे 4 पार्ट होते हैं आपको पता ही, MS office के भी 4 पार्ट होते हैं और लिब्रे ऑफिस के भी, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो इम्प्रेस होगा। पावर पॉइंट, एक्सेल आपका MS office हो गया और एडोब पेज मेकर आपका एडोब यानी फोटोशॉप और कोरल ड्रा वाला हो गया। तो इसलिए करेक्ट आंसर इम्प्रेस होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारे सीरीज में है वो है निम्नलिखित में एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर कौन है? Number 1 Quick Heal, number B cookies, C number VLC player, D number none. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा मैं फाइनली बता देता हूं आप लोगों को, ए नंबर होगा क्विक हील। जो क्विक हील होता है वो एक प्रकार का एंटीवायरस होता है। जैसे कि हमारे कंप्यूटर में कोई भी वायरस आ जाता है या फिर हम इंटरनेट पे वर्क करते हैं, इंटरनेट पे तो इंटरनेट के जरिए बहुत सारे वायरस आ जाते हैं, तो वहाँ पर हम एंटीवायरस का यूज करते हैं। तो बहुत ही बढ़िया जो एंटीवायरस होता है हाई क्वालिटी का वो होता है क्विक हील।
तो आप क्विक हील सेलेक्ट करेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन एंटीवायरस और वायरस से रिलेटेड दो चार क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो क्विक हील इसका करेक्ट आंसर है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है लिब्रे ऑफिस क्लर्क का एक्सटेंशन नेम क्या होता है। तो मैंने इसमें सीरीज में फिलहाल बहुत सारे क्वेश्चन लिब्रे ऑफिस से लिए हैं, आपको देखने को मिल ही रहे हैं। तो जो क्लर्क का एक्सटेंशन नेम होता है वो .xls होता है, उसके बाद .odp, उसके बाद है ODS और लास्ट है DOC। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा मैं फाइनली आपको बता देता हूँ, वो हो जाएगा सी नंबर .ods। Clerk का यानी लिब्रे ऑफिस क्लर्क का एक्सटेंशन नेम .odc होता है, ध्यान देना है आपको। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारे सीरीज में वो है निम्नलिखित में मुख्यतः डॉस कमांड कितने होते हैं। डॉस कमांड आपने पढ़ा होगा कंप्यूटर में, डॉस कमांड पढ़ा होगा अगर आपने कमांड यूज किए हैं, जैसे कि इंटरनल, एक्सटर्नल। और जो डॉस का फुल नेम होता है उसे मैं आपको बता दूं पहले, डिस्क, ओके, फुल नेम हो जाएगा डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है डॉस का पूरा नाम। हो सकता है ये भी फुल नेम पूछ लिया जाए तो आप बता दीजिएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। तो दो होते हैं डॉस में कमांड, दो प्रकार के, यानी कि इंटरनल और एक्सटर्नल, यानी कि बाहरी और आंतरिक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारे सीरीज में वो है स्लाइड शो की शॉर्टकट कीज क्या होती है। ये क्वेश्चन आपके पावर पॉइंट से रिलेटेड है, तो उसमें जो स्लाइड होती हैं उनको शो करने के लिए कौन से हम शॉर्टकट कीज यूज करते हैं। Control S 5, C number है F5, D number है F4। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा मैं फाइनली बता देता हूँ। जब आप F5 press करेंगे तो आपकी जितनी भी स्लाइड होंगी वो शो करने लगेंगी, आप फुल डिस्प्ले होके। तो ये क्वेश्चन जो है ना कई बार पूछा गया है, मैंने इसे कई बार देखा है कि ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो रहा है। तो ये क्वेश्चन आप राइट कर लीजिए अपने इसमें, आपके पास जो वो होगा नोट उसमें लिख लीजिएगा या ध्यान में रखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारी सीरीज में वो है एक्सेल में रो और कॉलम से क्या बनता है। Number 1 box, number B table, number C cell, D number इनमें से कोई नहीं। तो जो एक्सेल की बात हो रही है यहाँ पे row and column, I hope ये मैंने कई बार क्वेश्चन आप लोगों को बताया है, कहीं ये भी रिपीट भी हो गया, अच्छी बात है। रो और कॉलम, ये आपके रो हो गए, ओके, ये वाले, और ये जो है आपके कॉलम हो गए। तो इन लोगों को जब बनता है तो ये जो बीच में बन रहा है इसे हम बोलते हैं सेल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर सेल। रो और कॉलम को मिला के एक्सेल में सेल बनता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारे सीरीज में वो है एक्सेल में इक्वल now और ब्रैकेट स्टार ब्रैकेट बंद से क्या आता है या क्या होता है, इस जब ये हम एक्सेल में इंटर करेंगे ये चीज़ तो हमें क्या देखने को मिलेगा, ऐसा भी कह सकते हैं। ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, पिछले भी सीरीज़ में मैंने ये क्वेश्चन लिया था क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार आ रहा है, तो मैंने सोचा इसको भी लेते हैं फिर से, जो स्टूडेंट नहीं देखे वो फिर से देख लेंगे। तो करंट मिनट, करंट डेट और टाइम, सी नंबर है सिर्फ टाइम, डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो जब आप ये फंक्शन एक्सेल में यूज करेंगे, ये वाला ये फंक्शन देखने को आपको मिल रहा है, एक्सेल आपका ये हो गया। ओके, जब आप इसमें इक्वल और नाउ उसके बाद ब्रैकेट स्टार ब्रैकेट बंद करेंगे और उसके बाद इंटर करेंगे तो आपको जो आपके कंप्यूटर की करंट डेट और टाइम होगा वो ऑटोमेटिक इंसर्ट होकर आ जाएगा। वो आपको देखने को मिलेगा कि जो सिस्टम का यानी कि आपके कंप्यूटर का डेट क्या है और टाइम क्या है। तो इस फार्मूले से ये शो होता है। Okay done. अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वो है FDD का पूर्ण रूप क्या है। Number 1 formula display, number B floppy disk drive, C number folder design disk, D number none. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा मैं फाइनली बता देता हूँ, वो हो जाएगा B number floppy disk drive, FDD। F का मतलब फ्लॉपी डिस्क, D का मतलब डिस्क और दूसरे D का मतलब ड्राइव, फ्लॉपी डिस्क डिवाइस। हो सकता है यहाँ पर आपसे HDD पूछ लिया जाए, FDD या FDD की तो बात मैंने कर ली, हो सकता है HDD पूछ लिया जाए, तो आप वहाँ पर सिलेक्ट करेंगे हार्ड डिस्क। ओके, उसके बाद यहाँ पर ड्राइव, सिर्फ आपका ये हार्ड हो जाएगा। यहाँ पर अगर H आ जाए यहाँ पे HDD तो आप यहाँ पर हार्ड डिस्क ड्राइव कर दीजिएगा। ओके, आपके यहाँ पर दो क्वेश्चन क्लियर हो गए, ध्यान दिए होंगे आप तब। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारी सीरीज में, वो है इंटर की को रिटर्न की भी कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हुआ है, मैं आपको ये जरूर कहूँगा कि इसे रट लीजिएगा। इंटर की को रिटर्न की भी कहते हैं। यस, जो हमारी इंटर की होती है उसको रिटर्न की भी बोलते हैं, इसलिए ये करेक्ट आंसर हुआ ए नंबर। ये क्वेश्चन हाई लेवल के कोर्स में भी पूछा जाता है, जैसा कि मैंने जब ओ लेवल का एग्जाम दिया था जो कि CCC से हाई लेवल का होता है, एक साल का होता है वो, तो उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि इंटर की को रिटर्न भी की कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारे सीरीज में, वो है कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई निब्बल होती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत जीके से रिलेटेड जनरली क्वेश्चन है ये। तो जो कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई होती है, फिलहाल मैं आपको बता देता हूँ ये क्वेश्चन है फॉल्स। जो सबसे छोटी इकाई होती है उसे बोला जाता है बिट, लेकिन यहाँ निब्बल है इसलिए ये क्वेश्चन फॉल्स हुआ। अगर बिट होता तब सही हो जाता। कंप्यूटर की सबसे छोटी इकाई बिट होती है, उसके बाद निब्बल होती है, उसके बाद बाइट होती है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारे सीरीज में, वो है टेलनेट का पूरा नाम टेलीफोन नेटवर्क होता है। Number 1 true, number B false. तो जो टेलनेट है ये नेटवर्किंग से रिलेटेड क्वेश्चन है, नेट से भी क्वेश्चन आते हैं, इंटरनेट से भी। तो जो टेलीनेट का फुल नेम होगा वो हो जाएगा टेलीफोन नेटवर्क। ये क्वेश्चन भी सही है, टेलीफोन नेटवर्क है। ये क्वेश्चन ओ लेवल के एग्जाम में ऐसा तो नहीं आया था मल्टीपल में, यानी ट्रू फॉल्स में, उसमें आया था कि टेलीफोन यानी कि टेलनेट का तात्पर्य क्या है, what is telnet, ऐसे आया था, यानी कि पूरा वो सब्जेक्टिव क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारी सीरीज में, वो है IMEI number देखने के लिए *#06# का प्रयोग किया जाता है। तो I hope आप मोबाइल चलाते हैं तो आपको पता ही होगा EMI code वही जिससे आप कहते हैं कि हम अपना मोबाइल अगर खो जाएगा तो उसे हम ट्रेस कर लेंगे कहाँ पर है मोबाइल। EMI code वही हुआ जो आपके मोबाइल जब ओपन करते हैं तो बैटरी के पीछे आपको बैटरी के नीचे मिल जाता है EMI code, आप देखने को मिलते हैं। ध्यान आया? ओके, अगर आपको EMI number पता होगा तो उसको हमें देखने के लिए क्या कोड होता है उसको देखने के लिए, तो उसको देखने के लिए जो कोड होता है वो ये करेक्ट आंसर ही है। ये पहले मैं आप करेक्ट कर देता हूँ, सही है। EMI number को देखने के लिए *#06# का प्रयोग किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके डेली लाइफ में भी ये यूज होने वाला है, दोनों में काम आ गया। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो हमारी सीरीज में, वो है जीमेल का पूर्ण रूप गूगल मैसेज होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जीमेल और ईमेल तो आप यूज ही करते होंगे, तो इसमें आ गया जीमेल का फुल नेम। अभी तक तो ईमेल पूछा गया मैक्सिमम क्वेश्चन एग्जामों में, लेकिन इस बार जीमेल आ गया। तो जीमेल का जो फुल नेम होता है वो मैं आपको बता दूं, गूगल मैसेज होता है, नहीं तो ये फॉल्स हो गया भाई, गूगल मैसेज नहीं होता है। तो जिसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा गूगल, ओके, गूगल मेल। जी से आपका गूगल हो जाएगा और एम से आपका मेल है ही, ठीक है। तो गूगल मेल होता है जीमेल का फुल नेम, इसलिए ये क्वेश्चन अगर यहाँ पर गूगल मेल होता तब सही होता है, यहाँ पर गूगल मैसेज इसलिए फॉल्स हो गया। तो दोस्तों I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको कुछ भी डाउट लग रहा है, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो बेशक आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतने क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि मेरे पास जो नॉलेज है, मुझे जो आइडिया लगता है, मुझे लगता है ये जानकारी आपको देना सही है, इसलिए मैं वीडियो बनाता हूँ जिससे आपको थोड़ी भी बहुत किसी भी प्रकार की हेल्प मिल सके। तो दोस्तों ये वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करिएगा जिससे उनको भी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तब तक के लिए thanks for watching and meet you next video. Bye bye दोस्तों।